दोस्तो आज मैं आपके लेकर रही है एक ऐसा Natural Amazing Face Pact जो आपके चेहरे में जादू की तरह काम करेगा यह Face Pact से 10 मिनिट में अपना असर दिखाना शुरू कर देता है इतना अच्छा और इतना Instant Result देता है ना जब आप खुद इसे अप्लाई करके देखोगे तो आप खुद आपको definitely मिलेगी क्योंकि घरे लोन उसकों में वो ताकत, वो शक्ति, वो पावर होती है जो मिना किसी side effects के आपकी skin को अगर आप continue इस home remedy को use करते हैं तो आप ना इससे आपकी जो skin है काफी लंबे समय था young, clear, bright, glowing and healthy बनी रहती है लेकि कोई भी home remedy यूज़ करने से पहले उसका एक pass test जरूर करें क्योंकि किसी कि skin तनी sensitive होती है कि कोई कोई चीज़ें ने बलकि बहुत से चीज़ें जो ने असानी से suit नहीं करती है तो इसलिए अगर आप कोई भी home remedy ट्राइ करते हैं तो उससे पहले हमीशे एक pass test जरूर करें मतलब कि अगर आप कोई भी home remedy या कोई भी beauty product आप face पे use करने वाले तो उससे पहले आप उस home remedy जो आप try करने वाले हैं या कोई भी beauty product उसकी थोड़ सी quantity आप कान के पीछे लगा लेजे थोड़ा सा रात को लगाना है आपको या कोई भी beauty product या home remedy जिसे आपनी body में try करने वाले हो तो उसके लिए आप patch test कहां करेंगे आप जो inside of elbow area होता है ना कोई की अंदर का जो area होता उस जगे आपको थोड़ा सा quantity आपको अपने उस जगे लगा लेनी है रात को लगानी है और नेक्स या आप उसको हटा दे अगर आपको कोई भी खुझली या allergy नहीं हो रही है तो आपके लिए वो remedy परफेक्ट है suitable है आप उसे बे हिचक ट्राय कर सकते हैं तो नमस्कार हेलो दोस्तों स्वागत है आपका अवेगिन उसके चैनल में करने से पहले अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर जरूर कीजिए तो लेट्स स्टार्ट थी वीडियो विदाउट इले तो दोस्तों सबसे पहले इस अमेजिंग फेस्पेक को बनाने के लिए आप लेलीजे एक एंप्टी बोल और अब आपको चाही तकरीवर एक चम मर्च करीब चावल का आटा घर का बनाओ यह चावल का आटा यूज करना है mbreक्ट का नहीं चावल का आटा बनना बहुत ही असान है अगर यह चावल के आटे से बनों कोई भी फेस्पेAK अगर आप लगाते तो आपके स्किर में यह मिन्टों कर मतलब उसको पहला कस पंके के नीचे आपको तीचा घंटे के लिए जब चावल सूख जाए तो उसको आप बारीक पीस लीजिए और साफ एटाज गंडे नहीं बर कर रख लीजिए आपका चावल का डटा त्यार है और या फिर चावल को आप भीगो कर जितना आपको चेहर नहीं बर कर दो तो थोड़ा खरकी डाले वरना बहुत जाएगा तो थोड़ा साथिक पिस्क शही है तो उसमें मैंने राल दिया तीन से चार्चा मज करीब कच्छा दूद बर इसमें डाल दिया कच्छा दूद निया तो आप फ्रेश ऐलोवेरा जैल भी ले सकते हैं या फ चार्चा करता है अच्छे से निकाल देता है सकी काफी रिफ्रेशिंग दिखती है चावल की आठे में अमीनो एसीड और विटामिन्स होते हैं जो इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी प्रपरडी जो संदर्स आपके स्किन को बचाती है तो अगर आपके स्किन में रिंकल से डा करता है और दोस्तों यह बहुत ही बड़िया फैरनेस एजेंट है तो अब इन दोनों इंग्रेटिंट को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसको फिर पांच मिनट तक मैं से साइड में रख दूगी ताक यह थोड़ा सा गाड़ा हो जाए तो यह देखिए अब यह र कर लीजिए कोई भी फेस पैक लगाने से पहे आपका फेस क्लीन होना चाहिए कोई ड़ड उसमें नहीं होनी चाहिए तो इसको मैं साइड में रख देती हूं असा गाड़ा हो जाए गाए तो यह देखिए फ्रेंट्स पांच मिन ठो चुके हैं और हमारा जो पेस्ट है यह सो देखे कितना थिहो गया पहले कितना रणी सीस्ट में था और लिखे कितना थिख हो गया तो यह पेस confirmed रहता है तो अब जाल लिए शाह तो यह अप करिभ और हो जानते है कि पेस कली तो तो अब्बसक्ट होता है दोस्तों निंए अंटियों से होते हैं जिससे आपकी स्कि इसको आपने मिक्स कर लेते हैं मिक्स करने के बाद भी इसको साइड में अपने इसको क्रीने करें तब तक फिर से थीक हो जायगा। और अगर आपका जादा रणी कंसिस्टेंसी का बन गया है तो आपस पर चावल का आटा एट कर सकते हैं तो अभी हम इसको मिक्स करने के बाद साइड में मैं इसको रख रही हूँ आपस में चाहे है तो थोड़ा से नीबु का रज भी आट कर सकते हैं क्योंकि नीबु में बहुत सारा विटेमिन सी होता है जो आपके स्कीन को ब्राइटन और लाइटन करता है लेकि मैंने इस फेस फेक को बनाने के सिर्फ तीन इंग्रेटियंट का यूस किया है पहला चावल का आटा दूसरा इसमें कच्छा दूद और तीसरा इसमें श्रहत मैंने मिलाया है तो इसको मिलाके मैं थोड़ा साइट कर लेती हूं थोड़ी देर के लिए और क्योंकि फेस फेक लगाने से पहले आपका चेहरा भीक अच्छे से क्लीन होना चाहिए इसमें किसी पर गार कि डॉइट नहीं होनी चाहिए चाहिए तो आपने फेस को फेस वाश्क के हर्फ से क्लीन कर लीजिए गिले कप्टे से आप फेस को क्लीन कर ले लिए फोडसा कच्छा दूद से एक चुटकी हल्दी बिलकुल ऑप्शनल है चाहिए टाली ऐ चाहिए उह तो आपके सारी डर्ट और ब्लैक हैड को रिमूव कर देता है तो यहां पर हम ले ले लेंगे एक पॉटन पैड या कॉटन आप ले लीजे और उसको इसमें डिप कर दीजे इस तरीके से और थोड़ा सा squeeze कर लिजे आप cotton को और अपने face को अच्छे से clean कर लिजे दोस्तों अगर आपको dark sports की problems sun tan है, dryness है, pigmentation, blackheads, wrinkles यान even skin tone है जैसे कहीं से आपका चेहरा थोड़ा गूरा दिखता है या थोड़ा सा काला सा दिखता है या चेहरे में काले धब्बे से दिखते है तो आप चाहते हैं आपकी skin जो एवन लगे एक समान लगे तो ये face pack आपके लिए almost सभी problems को दूर करेगा बहुत best चाहिए face pack आपके लिए आपकी skin को एक दो shade lighten lighten करेगा, ऐसा नहीं मैं ये कह रही हूँ कि आपको रात और रात ये गूरा कर देगा भगवान ने आपको जो रंग दिया है इसको ये बदल देगा नहीं दोस्तों ऐसा कोई भी चीज नहीं है जो आपके कुदरती रंग को बदल दे हाँ इतना जरूर मैं कह सकती हूँ कि ये face pack आपको instant result देगा और अगर आप continue इसको लगाते हैं इसको यूज करते हैं महीने में कम से कम चार बार तो आप ये आपकी skin को ये clear, bright, glowing और skin को ego shade ये lighten कर देगा और healthy और लंबे समय तक young बनाए रखेगा तो आपको चावल के इस face pack को अपने चेहरे पे इस तरीके से लगा लेना है और हलके हातों से circular motion में gently scrub करना है, बहुत ही अच्छा scrub का काम करता है, ये चावल का आटा आपके skin में बिना नुकसान पोचाईए, सारी dead skin को निकाल देता है, तो इस face pack को आपको अपने चेहरे पे लगा का कम से कम 20 मिनिटे ऐसी लगे छोड़ देना है जब ये शूब जाए, तो आप इसको नॉर्मल वाटर से दो लीजिए इसकी एक ही बार के यूज में आप देखेंगे कि आपकी skin काफी clean हो गई है smooth लग रही है, glow आपका face कर रहा है इतना instant result देता है, आप इसे try जरूर करके देखेगा आप इस pack को अपने चेहरे के सांसा, अपने हाथ में, अपने पूरी body में लगा सकते है दोस्तो आज करना है कोई गोरा दिखना चाहता है, सुन्दा दिखना चाहता है गोरेपन के तीछे कुछ तो लोग ऐसे पागल हुए पड़े है, जैसे गोरापन ही सब कुछ है दोस्तो यहाँ पर एक बात समझी बहुत जरूरी है कि रंग चाहे गोरा हो या काला या सावला को भगवाने जैसा रंग दिया है उसी में आपको खुछ रहना चाहिए, अपने आप से प्यार करना चाहिए इसकीन का रंग गोरा होया सावला इसवा से कोई फर्क नहीं पढ़ता है फर्क इसवा से पढ़ता है कि आपकी सिकिन कितनी स्वस्थ है, कितनी हल्दी है पाने के लिए अच्छा खाना पीना खुश रहना सकारत पक रहना अपने आप से प्यार करें तो यह सब चीज़े अगर खुश रहते हैं तो आपका स्किन अपने आप ही ग्लो करेगा और आपके चेरे में एक रॉनक रहेगी आपका चेरा हमीशा खुबसर दिखेगा तो दोस करते हैं दोस्तों आज की मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी है अगर जड़ा से भी है वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरू-जरू कीज़े और अगर आप मेरी चैनल में नए है तो चैनल को सब्सक्काइब जरू कीज़े और साथ में जोगा टिक में वीडियो को पूरा देखने के अपको अब धन्यवाद बाइबा एंड टेक कियर